हाई आप कैसे हैं सद्गुरू मैं स्काई हूँ राएन मेरा बाई है और मैं उस रूपांतरन के बारे में जाना चाता हूँ जो लोगों में आपके केंदर में आकर होता है क्यूंकि मैंने उसमें वापस आने के बाद जबर्दस्ट बदलाव देखा ये सब किस बारे में हैं क्या ये सच है कि इस धर्थी पर जीवन के विकास की प्रक्रिया में क्या आप क्रमिक विकास से सहमत हैं ठीक है मैं टेनेसी से आया हूँ तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ विकास की प्रक्रिया में क्या ये सच है कि इनसान के रूप में हम सबसे उपर हैं सभी जीवों में हम सर्वश्रेश्ट हैं शायद थोड़ा और करने की जरुवत है मगर फिलहाल हम सबसे उपर हैं मगर क्या ये भी सच है कि जब लोग कहते हैं इनसान तो हमेशा उनका मतलब होता है कि अरे मैं तो सिर्फ इनसान हूँ इनसान शब्द को हमेशा उसकी सीमाओं से जोड़ा जाता है बहुत कम लोगों ने मैं इनसान हूँ का उप्योग इनसान की विशालता बताने के लिए किया है हमेशा इनसान होने की सीमाए तो कहीं न कहीं हम बुनियादी मुद्दे से चूग गए मुद्दा ये है क्या ये सच है कि इस धर्ती पर हर जीव एक कीड़ा, एक चड़िया, एक जानवर जिनका दिमाग हम से लाग गुना छोटा है वे अपनी जीवन प्रक्रिया बड़े अच्छे से चलाते है हलो क्या ऐसा है जब मैं जीवन प्रक्रिया कहता हूँ हम पैदा हुए, वे भी वैसे पैदा होते हैं हम बड़े हुए, वे भी बड़े होते हैं हमने जीवन चलाया है, वे भी जीवन चलाते हैं हमने बच्चे पैदा किये, वे भी बच्चे पैदा करते हैं हम ये सब बड़े जहमेले के साथ करते हैं वे इसे यूही कर लेते हैं हाँ या न हर मामली चीज के लिए हम बड़ा हंगामा करते हैं वे आराम से कर रहे हैं विभिन जीने मरने की तमामों प्रक्रियाएं वे बिना किसी जहमेले के कर रहे हैं हम हर चीज बड़े जहमेले के साथ करते हैं क्या ये बुद्धी मता का सबसे उचा स्तर दिखाता है हम खुद को सबसे बुद्धिमान मानते हैं और इसमें शक नहीं कि हमारी नियूरोलोजिकल प्रक्रिया धर्ती पर सबसे ज़ादा विक्सित है हमारे पास सबसे विक्सित नियूरोलोजिकल सिस्टम है तो हमें बेहतरीन तरीके से महसूस करना, अनुभव करना, समझना और व्यक्त करना चाहिए मगर धर्ती पर अभी कोई दूसरा जीव, इंसान की तरह संघर्ष नहीं कर रहा ऐसा इसलिए है, क्योंकि आपको एक सूपर सूपर कम्प्यूटर मिला है क्या आप मुझसे सहमत हैं कि ये धर्ती का सबसे परिश्कृत यंत्र है, आइफोन नहीं आए पर अब सवाल ये है कि क्या आपने यूजर्ज मैनुवल पढ़ा है बस, लोगों ने यूजर्ज मैनुवल ही नहीं पढ़ा है, धर्ती की सबसे जटिल मशीन का और कैसे भी गलतियां करते हैं वे उप्योग करने की कोशिश कर रहे हैं हर चीज एक समस्या है, मुझे एक चीज बताईए जिससे इंसान दुखी नहीं है अगर वे गरीब हैं तो गरीबी से दुखी हैं आप उन्हें अमीर बना दीजे, तो वे टैक से दुखी हैं अगर पढ़े लिखे नहीं हैं तो दुखी हैं उन्हें स्कूल में डाल दीजे, भारी दुख शादी नहीं हुई तो दुख, उनकी शादी करा दीजे मैंने कुछ नहीं कहा मैंने कुछ भी नहीं कहा बच्चे नहीं है उससे कुछ लोग दुखी है बच्चे हैं हर रोज दुख तो आप जीवन के हर पहलू से दुखी लगते हैं तो अगर हम मौत दे दें क्या आप खुशी-कुशी जाएंगे नहीं आप दुखी हो जाएंगे तो मुझे एक चीज बताईए जिससे हम दुखी नहीं है अब लोग फिलोसोफी बनाते हैं जीवन दुख है नहीं नहीं जीवन दुख नहीं है नहीं यह आनंद है यह तो बस मौझूद है यह शांदार प्रक्रिया है अगर आप इसकी सवारी करते हैं तो ये शान्दार है, अगर आप इससे कुछले जाते हैं, तो ये भेंकर लगता है, तो क्या आप जीवन की लहर पर सवार हैं, या इससे कुछले जा रहे हैं, यही सवाल है, तो इसके होने के लिए, इनसान को क्या दुख है, माफ कीजिए का आपका नाम क्या है, आप तो बहुत बड़े हैं आप बहुत बड़े आदमी हैं आखरी बार कब किसी ने आपको खंजर चुब होया था हलाकि आप लोस एंजलिस में रहते हैं वो बहुत पहले हुआ था मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि लोगों के जीवन में कितना दुख असल में बाहर से आ रहा है जरा सा बाकी वे खुद पैदा कर रहे हैं अगर वे बैठते हैं तो दुख खड़े होते हैं तो दुख अगर कुछ होता है तो दुख कुछ नहीं होता है तो दुख उनका दुख उनकी अपनी ही मनोव्यज्ञानिक प्रक्रिया से है आपके अपने ही विचार और भावनाई यानि आपके सोचने और महसूस करने का तरीका इतना बड़ा दुख बन गया है आप कैसे सोचते और महसूस करते हैं क्या ये आपको तै नहीं करना चाहिए? हलो? आपके भीतर क्या होता है? क्या उसे आपकी मर्जी से नहीं होना चाहिए? क्या आप मुझे देख सकते हैं स्काई? बताईए मैं कहा हूँ? हाथ से इशारा कीजिये मैं कहा हूँ? अरे आपने घलत बताया. आपको पता है मैं मिस्टिक हूँ? अब ये रोश्नी, ये रोश्नी मुझ पर पड़ रही है. उल्टा मुड़कर आपके लेंज से गुजरती है, रेटिना में उल्टी छवी बनाती है. आप ये सब जानते हैं हैं न? अभी आप मुझे कहां देख रहे हैं? अपने भीतर. अभी आप मुझे कहां सुन रहे हैं? अपने भीतर. आपने सारी दुनिया कहां देखी है? अपने भीतर. हर चीज जो आपको हुई है, पीड़ा और सुख आपके भीतर हुआ है. खुशी और गम आपके भीतर हुए हैं. व्यथा और परमानंद आपके भीतर हुआ है. यहां तक की रोश्नी और अंधेरा भी असल में आपके भीतर ही हो रहा है. दुनिया में जो होता है, वो भले ही आपकी मर्जी से ना हो. पर कम से कम, आपके भीतर जो होता है, उसे तो आपके हिसाब से होना चाहिए है ना तो आपके अंदर जो होता है वो अगर आपकी मर्जी से नहीं हो रहा तो बुन्यादी रूप से हमने जीवन की प्रकृति को नहीं समझा है उसे बिना समझे अपने अस्तित्व की बुनियादी चीजों को समझे बिना, हम जीने की कोशिश कर रहे हैं क्या ये सच है? मैं आपसे फिर पूछ रहा हूँ क्या ये सच है कि पीड़ा और सुक दोनों आपके भीतर पैदा होते हैं? उसे बाहर से उकसाया जा सकता है, मगर सारा इनसानी अनुभव आपके भीतर से ही आता है जो आपके भीतर से आ रहा है, उसे आपके मताबिक होना चाहिए वरना आप खुद के काबू से बाहर होंगे तो मेरा पूरा काम और जो चीज सिखाई जाती है, उसकी बुनियादी प्रकृती को इनर इंजिनियरिंग कहते है मतलब हमने दुनिया को कई तरह से इंजिनियर किया है जिसने हमें जबरदस्त आराम और सुविधाएं दी है क्या आप मेरी बात से सहमत है कि हम असाधारन सुविधाओं का आनंद लेने वाली सबसे आराम देह पीड़ी हैं जिसकी कोई पीड़ी कलपना भी नहीं कर सकती थी हाँ या ना, जो राजाओं के पास भी नहीं था सौ साल पहले, आज आम लोग उसका अनंद ले रहे हैं, है ना आप कौन सा रथ चलाते हैं, कितने घोड़े हैं हाँ मैं कह रहा हूँ, महराजा भी 400 घोड़े नहीं चला सकते थे, ठीक है तो ये सब मानवता पर बरबाद हो रहा है क्योंकि लोगों का जीवन का अनुभव बहतर नहीं हुआ है क्योंकि आपकी खुशाली कभी बाहर से नहीं आएगी बाहर से आप आराम जुटा सकते हैं, सुविधाएं जुटा सकते हैं पर खुशाली पैदा नहीं कर सकते खुशाली सिर्फ आपके भीतर से पैदा हो सकती है क्योंकि इंसानी अनुभव भीतर से पैदा होता है इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपके अनुभव की प्रकृती क्या है वो जो भी हो, सुखद या दुखद दोनों आपके भीतर से पैदा होते हैं लेकिन अगर आपका खुद पर नियंत्रण है, तो आप अपने लिए खुशी पैदा करेंगे या दुख? जादा से जादा खुशी, अगर पीड़ा और आनन्द में से एक चुनना हो, तो आप अपने लिए क्या चुनेंगे? कृपया चुनिये, मैं आपको आशिरवाद देने वाला हूँ, पीड़ा या आनन्द? हाँ, कम से कम अपने लिए तो निश्य ही सरवाधिक खुशी, आप अपने पडोसी के लिए क्या चाहते हैं, इस पर बहस हो सकती है, इस साधार पर क्योंनोंने आज क्या किया? मगर खुद के लिए जो चाहिए वो सौफ विसदी साफ हैं, इतनी साधारन चीज क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि ये दिमागी गतिविधी क्रमिक विकास की प्रक्रिया में नई है, ये एक नई घटना है, ये बड़ा दिमाग, नई से मेरा मतलब है सिर्फ कुछ लाक साल पहले, पर विकास के पैमाने पर ये नई है, तो हमारे पास एक ऐसी बुद्धी है, जिसके लिए हमारे प आपको कोई बाहरी मदद नहीं चाहिए, आप अकेले कहीं बैटकर वहीं नर्क बना सकते हैं, क्योंकि आपकी अपनी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है, आप इसे कई आकरशक नामों से बुला सकते हैं, आप इसे पीडा कहें, डिप्रेशन कहें, तरह तरह के रोगों क का नाम दें, मगर दरसल आपकी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है, एक बार आपकी बुद्धी आपके खिलाफ हो जाए, तो कोई नहीं, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं बचा सकती, क्योंकि हम आपको जहां भी ले जाएं, आप दुखी ही रहेंगे, कुछ लोग स चोशते हैं कि एक दिनवे स्वर्ग जाएंगे वे ठीक से रहेंगे मैं पूछ रहा हूं क्या आपके पास कोई स्वर्ग में नहीं है और उसकी दुरगती कर रहें क्योंकि अगर आपका दिमाग काबू से बाहर है तो आपको चाहे जहां ले जाया जाए आप उसे खराब कर द और आप कैसे रह रहे हैं? उसकी तुलना में क्या शिकायत करने के लिए कुछ है? ओ, लेकिन हम हमेशा शिकायत करते रहते हैं. इस धर्ती पर कोई हमारी तरह भुनभुना नहीं रहा. तो समस्या बाहर की नहीं है. बाहरी हालात जरूर हैं. कुछ हालात हमारे मन मुताबिक होंगे, कुछ नहीं होंगे. ऐसा ही होता है. आपके परिवार में चाहे दो ही लोग हों. तब भी क्या हर चीज आपकी मर्जी से होती है? नहीं. वो कभी नहीं हो सकती. बाहरी चीजें प पूरी तरह आपकी मर्जी से होना चाहिए अगर अब ही आपके भीतर जो हो रहा है वो आपकी मर्जी से हो रहा होता तो आप खुद को सुख के सरवोचस तर पर रखते या नहीं उसके साथ बस इतना ही हुआ है हलाकि मौत से भी सामना हुआ पर कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि जो आपके भीतर हो रहा है वो आपकी मर्जी से हो रहा है कोई जादू नहीं बस इंजिनिरिंग